जैजैपूर के ग्राम पंचयाद भात महुल में एक ऐसा सोसाइटी संचालन समू है जिनके द्वारा गरीबों के पेट में डाका डाला गया है दरसल मामला ग्राम पंचयाद भात महुल का है जहाँ पर ग्रामिडों ने महिला स्वासायता समू पर आरोप लगाया है कि महिला स जैसा कि आप लोगों को मालुम होगा इन दिनों पूरा देश विश्व वैस्विक महामारी कोरोना वाइरस से पिडित है जनता एक एक दानों के लिए महताज हो रहे हैं एक ऐसा सोसाइटी संचालक समू है जिनके द्वारा गरिबों के पेट में डाका डाला गया है दरसल तके उपर यह आरोफ लगाया है कि वहाँ पर महिला समू द्वारा काट धारी की अनुपस्थिती में भी चावल निकाल कर गबन कर दिया गया है ग्रामिडों का कहना है कि उनके परिजन या घर के लोग जो बाहर कमाने के लिए या पलायन कर चुके हैं उनका भी रासन यहा जो बाहर गये हैं उनका चामल भी निकाला जा रहा है इसके विशय में ग्रामिडों ने गाओ के सर्पन से सिकायत किया और फिर उनसे सर्पन द्वारा जिला केलेक्टर जिला खाद्य अधिकारी अनुविभागी अधिकारी और जैजै पुर खाद्य अधिकारी से लिखित म अपने लेटार पैड में सिकायत किये हैं हम आपको बता दे कि कुछ दिन पहले हुए होतिक सत्यापन में ग्रामिड विस्तारा क अधिकारी द्वारा समु द्वारा गबन की बात को सत्यापित किया गया है और उनुविभागी अधिकारी सक्ति द्वारा समु को निलंबित क कर दिया गया है और सभी एक दूसरे समू के द्वारा आटेच में चलाया जा रहा है इसके बाद भी लोगों का यह मांग है कि उनका जो राशन गवन किया गया है उसको लटाया जाए और समू के लोगों के उपर एफ हैर दर्ज हो और उचित कारवाही की जाए कर दो आपने कहां से काया जाते हैं उस पर आप क्या चाहते हैं उस पर अपको उसको साज़ा तो काई मेरा समस्या करे मेरा मैं जब्हागा जांम च ला गिया है और उसका चावाल को निकाल कर जो समू है हमारे गाउं का मधिला समू है उन लोग खा चुगे हैं क्या नाम आपके जो हिद्गराही के नाम हिद्गराही के नाम मेरा भावी के नाम राजभाई सवन्वानी है और मेरा मंजला भावी के नाम छोटे लाज सवन्वानी है कितने महने को निकाने हैं दो महने के रासनों लोग खा चुगे हैं तो इसके भ प्राप्त हुआ है मेरे पिता जी को जिस पर SDM अनुविभागी अधिकारी सक्ती को ग्रामासी को सिकायत के अधार पर मैं अउगत कराया था SDM साहब ने तत्काल महिला सुआ साता समू को जो है निलंबित कर दिया गया जो है अधिक दर पर राषन समानकरी बेचा जा रहा था उस पर राषन दुकान संचालक को तत्काल निरस्त किया गया और अन्य समू को जो है अटेज में अभी संचालित करवा रहे हैं उनके बाद अभी ग्रामिड जनो जवारा और फिर सिमस्या सिकायत प्राप्त हुआ है कि मृत ब्यक्ती जो मर गये उनका भी राषन जो है दुकान संचालक द्वारा निकाल कर गवन किया जा रहा है और सबसे बड़ी मुद्दा और समस्या यहां पर है अभी लागडाउन की स्थिती में जो लोग पलायन कर गए हैं उनके परिवार के लोग राषन लेने दुकान पहुँचे हैं तो साब तोर पर राषन दुकान द्वार द्वारा उनको आपसी कर दिया गया आपके मुख् पर सुभास कौसिक जी जो ग्रामिड विकास क्रिशिय धिकारी और ग्राम पंचात के सचिव के उपस्थिती में भौतिक सत्यापन किया गया और जाच सिकायत करताओं का जो है बारी-बारी से बयान लिया गया जिस पर सही पाया गया मृत ब्यक्ति और पलायन ब्यक्तियों को जो है रासन दुकान संचालक के द्वारा रासन समागरी निकाल कर गमन किया गया है इनकी जानकारी जो है लिग कर ग्रामवासी को संतूष्ट करके जो है सुभास कौशिक जी यहां से प्रतिवेदन बना के ले गए हैं ग्रामवासीयों का और मेरा भिया अगरा है कि ऐसे दुकान संचालक को तत्काल कड़ी से कड़ी कर वही मिलना चाहिए ताकि और दुकान संचालकों का मनोबाल इस पर नबढ़ है लाग डम की स्थिती में जो 36 गर सासन द्वारा गरीब परिवारों को निसाय लोगों को फ्री में रासन दिया जा रहा है एक और और ऐसे दुकान संचालक जो अपने निजी श्वारत है के लिए दूसरे के पेट में डाका डाल करके रासन दवन कर रहे हैं इस पर कड़ी कड़ी करवाई होना चाहिए इस संबन में आपने कहां सिकायत किया है इस पर अभी संबन में मैं पूरिट स्पेक्टर महोदया और SDM साब से जो है लिखित में सिकायत किया है और grammar विकास अदिकारी सुभास को सीख सब को जो है लिखित में सिकायत दिया है कि इन पर 40 की समू को जो है करवाही करें 400 विसी का जो मामना है इस पर तकड़ी से करवाही होना चाहिए एकल कि आपके अगर में मैं यहां प्रवाइब दल अधितारी के बतार में आया हुआ है इसमें क्या मिला सर जांच में यह पाया गया जो डियो के नुसार जो चावल की मानक मात्रा थी जिसे जो है 42-43 कुंटल कम पाया गया जिसको मैंने भुतिक सत्यापन मौपे पर जाकर किया है पचास कष्टी माल खरावदा से देवेंद्र रात्रे की रिपोर्ट एसी एंट 24